Hello foodies, welcome back. Friends, यहाँ पे मैंने लिया है एक गड्डी के करीब मेथी, अच्छे से धो के उसकी डंडियों को निकाल के पत्तों को छोटा छोटा काट लिया है। 300 ग्राम के करीब मैंने आटा लिया है गेहूं का। उसमें डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा नमक, धनिया पाउडर, गरम मसाला, एक चुटकी के करीब डालेंगे अजवाइन। आप चाहें तो डालें, चाहें तो ना डालें। मसल के डाला है अजवाइन को मैंने। थोड़ी सी काली मिर्च पिसी हुई, और यहाँ पे आपको और भी जो कुछ मसाले डालने हैं वो आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी से मेथी के पराठे। मेथी को हमने इसमें डाल दिया है। मेथी धुली हुई है तो इसमें थोड़ा सा पानी है, इसलिए इसका जो भी पानी है उसे हम आटे में रिलीज़ कर लेंगे, अच्छे से मसल लेंगे ताकि सारा पानी मेथी का आटे में ही निकल जाए। और यहाँ पे मोयन के रूप में मैंने दो चम्मच घी पिघला के डाल दिया इसमें। आप चाहें तो कोई भी ऑयल या कोई भी न्यूट्रल स्मेल वाला रिफाइंड ऑयल भी इसमें डाल सकते हैं। उसमें बहुत तीखी स्मेल नहीं होनी चाहिए। तो अच्छे से मेथी का सारा पानी इस आटे में ही रिलीज़ कर लेंगे। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो बाद में जो है मेथी में थोड़ा सा पानी रह जाएगा और वो बाद में आटा गूंदने के बाद पानी को रिलीज़ करेगी तो आटा थोड़ा पतला हो जाएगा। इसलिए पहले ही इसे रिलीज़ कर लेंगे पानी को, फिर उसके बाद थोड़ा सा पानी जितनी ज़रूरत है उतना डाल डाल के इस आटे को अच्छे से हम सॉफ्ट सा गूंद लेंगे। मीडियम कंसिस्टेंसी का रखना। अब इसे पंद्रह मिनट हम रख देंगे रेस्ट करने के लिए ताकि एकदम से सॉफ्ट हो जाए। तो फ्रेंड्स, ये यहाँ पे मैंने अपनी काउंटर टॉप को साफ़ कर लिया अच्छे से और इसे पोंछ लिया है। इसी पे मैं अपने पराठे बना के तैयार करूँगी। तो इन चीज़ों को मैंने गैस के पास इकट्ठा कर लिया है और अपनी गैस को मैंने जो है चला दिया है, तवा उस पर रख दिया है। धीरे धीरे वो गर्म हो जाएगा। तब तक इसकी बॉल्स तोड़ लेते हैं आटे की और घी लगा के इसे एक रोटी के रूप में बेल लेंगे। तो फ्रेंड्स, मेथी के पराठे आप सिंपल भी बना सकते हैं। मैं इसे जो है लेयर्स वाले बना रही हूँ, परत वाले बना रही हूँ। तो अच्छे से रोटी की तरह बेल के इसके ऊपर मैंने अच्छे से घी लगा दिया खूब सारा और इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर इन परतों को आप मोड़ लेंगे। मैं यहाँ पे स्क्वायर यानी कि जो है चौकोर पराठा बना रही हूँ। आप चाहें तो ट्रायंगुलर भी बना सकते हैं, वो भी मैं आपको बना के दिखा दूँगी। तो मैंने ये चौकोर बेल लिया है इसे और अपने तवे को मीडियम गर्म कर लिया है और उस पर इस पराठे को डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, ये परतों वाला बनेगा, बहुत ही टेस्टी सा, एकदम से क्रिस्पी सा हमारा पराठा बन के तैयार होगा। तो एक और मैं बेल के आपको दिखा देती हूँ, बता देती हूँ कि ट्रायंगुलर भी आप कैसे बना सकते हैं। तो इस तरीके से बेल के घी लगा लिया और ट्रायंगुलर बनाने के लिए इस तरीके से आप फोल्ड कर लेंगे तो ये तिकोना बन जाएगा, ट्रायंगुलर बन जाएगा। यहाँ पे मैं स्क्वायर बना रही हूँ तो मैं इसी तरीके से इसे फोल्ड करूँगी। तो इनको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। अच्छे से इसे दबा देंगे और बना के तवे पे डाल देंगे। ये सिक चुका है एक तरफ से तो इसे पलट देंगे और घी लगा देंगे। फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है।
और घी लगा के जो है पलट देंगे, दूसरी साइड भी घी लगा देंगे और उसके बाद पलट पलट के इस सारे को दोनों तरफ से अच्छे से हम सेक लेंगे। फ्लेम को बहुत ज़्यादा तेज़ हमें नहीं करना है, मीडियम ही रखना है। अगर बहुत ज़्यादा तेज़ फ्लेम होगी तो ऊपर से तो ये पक जाएगा और अंदर से जो है कच्चा रह जाएगा। तो इसी तरीके से मीडियम फ्लेम पे लगातार पलटते हुए और दबाते हुए इसे हम अच्छे से सेक लेंगे क्रिस्पी होने तक। तो देखिए ये लगभग हमारा तैयार ही है पराठा। थोड़ा सा और सेक लेते हैं और फिर इसे हम हटा देंगे और दूसरा पराठा सेक लेंगे इसके ऊपर। तो ये तैयार है। इसके ऊपर घी लगा लेंगे तुरंत, क्योंकि गर्म है तो पिघल जाएगा साथ ही। और इसको आप दही से सर्व करें या अचार से सर्व करें या जो भी आपको सब्जी पसंद हो उसके साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। टेस्टी होने के साथ साथ ये एकदम से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी होते हैं और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं। तो ये पराठे आप ज़रूर ट्राई कीजिए इन सर्दियों में। सर्दियों में ही मेथी आती है। तो देखिए एकदम से क्रिस्पी बन के तैयार हुए हैं और अंदर से एकदम से सॉफ्ट है। तो बहुत ही टेस्टी परत वाले हमारे मेथी के पराठे बन के तैयार हैं। तो फ्रेंड्स आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए और यहाँ पे रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए और ऐसे ही नई नई रेसिपीज़ लगातार देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली हर अगली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। ओके फ्रेंड्स, इसी के साथ मैं वीडियो समाप्त करती हूँ। बाय।